Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see context API in React application. चलिए गाइस देख लेते हैं Context API किसे कहते हैं। देखिए सबसे पहले तो कल के दिन अगर आपको याद हो मैंने एक प्रॉब्लम आपके साथ शेयर की थी and that is your prop drilling, जहां पे लेट्स इमेजिन कि हमारा ये जो काउंटर एप्लीकेशन है उसके पास एक डेटा है जो कि मेरे ग्रैंड ग्रैंड चाइल्ड कंपोनेंट को चाहिए था, बट इन रियलिटी React में कोई ऐसा तरीका है ही नहीं जहां पे मैं डायरेक्टली काउंटर कंपोनेंट की मदद से डायरेक्टली इसको मैं डेटा पास कर सकूं। बेसिकली होता यह है counter component and grand grand child component के बीच में जितने भी कंपोनेंट्स आते हैं, समझ रहे हो, जितने भी कंपोनेंट्स आते हैं मुझे उनको डेटा पास करना पड़ता है एंड then basically जो उसका डायरेक्ट पेरेंट है उसके थ्रू मैं डेटा गेट कर सकता हूँ। इन आवर केस ये जो ग्रैंड चाइल्ड दिख रहा है ये इसको डेटा पास करेगा। ग्रैंड चाइल्ड को डेटा कहाँ से मिलेगा? चाइल्ड कंपोनेंट को। चाइल्ड को कहाँ से मिलेगा? काउंटर से। तो बेसिकली काउंटर पहले चाइल्ड कंपोनेंट को डेटा देगा, फिर ये जो चाइल्ड कंपोनेंट है वो आपके ग्रैंड चाइल्ड को देगा, देन वहां से इसको मिलेगा। तो ये हेक्टिक है ना। हमारे इस केस में चाइल्ड एंड देन हमारे ग्रैंड चाइल्ड को तो डेटा चाहिए ही नहीं था। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए we have guys what we have our context API. ठीक है, कैसे होता है मैं आपको बताता हूँ। देख लीजिए कुछ चीज़ें हैं जो आपको समझना जरूरी है when it comes to your context API, जिसमें से इसका सिंपल काम है to pass the data through the component tree without having to pass props down manually. Obviously यही तो मुझे चाहिए था कि मैनुअली एक के नीचे पास ना करके किसी को भी हम डेटा डायरेक्टली पास कर सकते हैं। एंड यहाँ पे तीन चीज़ों को आपको समझना जरूरी है। दैट इज सबसे पहले we need to create a context, then we need to create a provider component and then we need to have a useContext hook जिसको हम कंज्यूमर बोलते हैं। मतलब एक तो आप कॉन्टेक्स्ट बनाओ, it's like creating a warehouse, then we need to have this provider. उस कॉन्टेक्स्ट में आप सारा डेटा डाल दीजिए। प्रोवाइडर कंपोनेंट के अंदर आप क्या करोगे, आपके पास एक प्रोवाइडर होगा, it's like a delivery boy, जो कि वो वैल्यू या जो भी डिलीवरी है वो उसका काम होगा। एंड कंज्यूमर बेसिकली वो हाउस जिस पे आप डिलीवरी करने जाओगे या जो उस डिलीवरी को एक्सेप्ट करेंगे। सो कॉन्टेक्स्ट आपका provider and then your consumer, तो ये तीन मिलके आपका Context API बनता है। एंड लास्ट में ये जो कंज्यूमर वाला पार्ट है वहां पे आपका ये जो useContext Hook है वो काम आता है। तो इसके साथ हम कैसे खेल सकते हो मैं बता देता हूँ। So here are the tricks, I mean तरीका जिसके साथ आप कर सकते हो, लेकिन मैं आपको करके बताता हूँ ये, ठीक है। फिर हम इस पे आते हैं, देख लीजिए। तो ये हमारा कल का कोड था, इसको मैंने एज इट इज रखा है। तो आप देखना ध्यान से मैं क्या करता हूँ। Here we have a hooks over here, आप देख सकते हो हमारे पास यहाँ पे हुक्स है, ठीक है। इस हुक्स पे मैं आप एक न्यू फोल्डर क्रिएट करने जा रहा हूँ जिसका नाम होगा Context API, ठीक है, सिंपल। उसके अंदर एक न्यू फाइल क्रिएट करने जा रहा हूँ इंडेक्स डॉट जे एस एक्स, ठीक है, सिंपल। चलो ठीक है। एंड, uh, साथ ही साथ मैं एक और डेटा यहाँ पे पास कर देता हूँ, आई मीन एक और, uh, फाइल क्रिएट कर लेता हूँ जिसका नाम होगा होम dot J S X, ठीक है। तो सबसे पहले ये जो हमारा इंडेक्स है यहाँ पे हमें कॉन्टेक्स्ट क्रिएट करना है, ठीक है। बेसिकली आप ये समझ लीजिए Context API का काम है एक बड़ा सा वेयर हाउस जिसके अंदर सारा डेटा आपको रखना है, सब बेसिकली डिलीवरी की तरह आप समझ लीजिए, ठीक है। सो गाइस कैसे करेंगे, we need to create a context and इस तरीके से आपको लिखना है। अब यहाँ पे control and then space hit कीजिए। फॉर द टाइम बीइंग कोई सजेशन तो आ नहीं रहा है बट इट डजेंट मैटर। तो आपको कॉन्टेक्स्ट क्रिएट करना है एंड बाय डिफॉल्ट हमें दिया हुआ है रिएक्ट में क्रिएट कॉन्टेक्स्ट करके। सो कॉन्स्ट, तो इसकी जो भी वैल्यू होगी वो आप एक जगह पे ऐड कर सकते हो। तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे लेट्स गो विथ, ये तो एक कंफ्यूजिंग यू नो नाम सोचना ही बहुत बड़ा एक <laughs> चैलेंज होता है। बायो कॉन्टेक्स्ट लिख देता हूँ मैं, पता नहीं मैंने क्यों बायो लिखा, बट मैं सोच रहा हूँ कि एक बायो डेटा वाला हम बनाते हैं, ठीक है। सो मैंने इस तरीके से लिख दिया बायो कॉन्टेक्स्ट, ठीक है। अब कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहले तो वी नीड टू इम्पोर्ट ये आपका जो क्रिएट कॉन्टेक्स्ट है फ्रॉम आवर रिएक्ट लाइब्रेरी, इतना मेक श्योर आप कर दीजिएगा, ठीक है। तो इसका टेंशन दूर हो गया। अब जब भी आप क्रिएट कॉन्टेक्स्ट क्रिएट करते हो, ठीक है, जब भी आप क्रिएट कॉन्टेक्स्ट की मदद से कोई भी वेरिएबल क्रिएट कर रहे हो तो वो अब आपका एक कंपोनेंट की तरह काम करता है, ये आपको मेक श्योर करना है। एंड ऑलवेज मेक श्योर जब आप वो क्रिएट कर रहे हो तो ये जो फर्स्ट लेटर है इट मस्ट बी कैपिटल, समझ रहे हो आप, देख रहे हो ये कैपिटल है। हाँ, हम जब भी वेरिएबल क्रिएट करते हैं हम कैपिटल लेटर नहीं लिखते, बट ये गाइस आपका एक स्पेशल कंपोनेंट आप इसको कह सकते हो, बाय डिफॉल्ट है ना, तो ये आपका कैपिटल होना जरूरी है, ठीक है। अब आपने कॉन्टेक्स्ट बना लिया, this is your first step, this is your first step, ठीक है, this is your first step. Let's go with our second step. So second step में गाइस अब आपको एक प्रोवाइडर कंपोनेंट बनाना होगा। सो बायो प्रोवाइडर में लिख देता हूं, दिस इज इट। अब ये जो प्रोवाइडर कंपोनेंट है इसके अंदर आपको डेटा पास करना होता है, कौन सा मैं बताऊँ, देखो यहाँ पे बहुत क्लियरली इन्होंने लिखा है, ये वाला पर्टिकुलर लाइन आप पढ़िए, the provider is a property of the context component, context component we pass the value to the provider which makes it accessible to the child component. The value should be passed inside a dull <laughs> ये आपका डबल कर्ली ब्रेसेस, ठीक है। आई होप आपको पता चल गया। एंड ये तब आप करना if the data is more than one, उस तरीके से होता है ये, ठीक है। तो प्रोवाइडर कंपोनेंट के अंदर कोई तो भी प्रोवाइडर प्रॉपर्टी है, ये हमें बोल रहा है, मैं आपको बताता हूँ कैसे। आपने सेकंड स्टेप में प्रोवाइडर कंपोनेंट बनाई, नाम आप कुछ भी लिख सकते हो, बट एक कन्वेंशन है कि प्रोवाइडर आप लिखिए एंड देन यहाँ पे बायो तो बायो प्रोवाइडर आपने कर दिया। वी नीड टू रिटर्न आपका ये जो बायो कॉन्टेक्स्ट कंपोनेंट है वो, ठीक है। अब यहाँ पे वो आपका काम आएगा। डॉट, इसके अंदर एक प्रॉपर्टी होती है that is your provider and this is it. तो ये आपको इस तरीके से रिटर्न करना पड़ता है। एंड जब आप इस तरीके से ये कंपोनेंट को कॉल कर रहे हो विथ प्रोवाइडर प्रॉपर्टी, इस कंपोनेंट के अंदर ही गाइस आपको कुछ प्रॉप्स पास करने होते हैं, जिसमें से एक है आपका वैल्यू, एंड यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बेसिकली ये जो पर्टिकुलर पार्ट है Provider it's like your warehouse, ये एक वेयर हाउस है। इसके अंदर लेट्स से आपने जूते, आपने मोबाइल्स, लैपटॉप्स, कंप्यूटर ये सब रखा है आपने। आपके यहाँ पे let's say you have a laptop है ना, आपके पास कंप्यूटर्स, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो ये सारी चीज़ें तो चलो आपने वेयर हाउस पे रख दी, लेकिन वो कोई भी एक्सेस नहीं कर सकता अनटिल एंड अनलेस जब तक आप वो वैल्यू के अंदर उस सबको पास नहीं करते। हाँ हमारे पास लैपटॉप है, हाँ मेरे पास कंप्यूटर है, इस तरीके से समझ रहे हो। तो वैल्यू का काम बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड मैं थोड़ी देर में बताता हूँ, अभी देखो कैसे। एंड फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे चलता हूँ, लेट्स से मैं बायोडेटा पे काम कर रहा हूँ। सो कॉन्स्ट माई नेम कर देता हूँ, विल बी इक्वल टू यहाँ पे एक विनोद कर दिया मैंने फिलहाल। अभी चलो फिलहाल के लिए मैं सिर्फ एक नाम रखता हूँ एंड दैट इज़ विनोद। तो अब ये जो विनोद है इसको मैं डायरेक्टली यहाँ पे इस तरीके से माई एंड देन नेम में कर सकता हूँ। तो मतलब मेरे इस प्रोवाइडर के अंदर, ये मेरा जो प्रोवाइडर कंपोनेंट है उसके अंदर मैंने, मेरे पास फिलहाल अभी एक ही डेटा है खाली एंड दैट इज़ ये वाला वेरिएबल। एंड मैंने हमारा जो बायो कॉन्टेक्स्ट कंपोनेंट था उसके अंदर जो प्रोवाइडर प्रॉपर्टी थी उसको गेट किया एंड उसमें as a props value pass कर दी माई नेम। अब यहाँ पे एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो लोग मिस करने वाले हैं, थोड़ी देर में मैं बताता हूँ। And by the way guys आपका ये काम हो चुका है, आपका ये काम हो चुका है। बस आपको करना क्या होगा, ये जो भी आपने बनाया बायो प्रोवाइडर, ये जो बायो प्रोवाइडर आपने बनाई, आपको इसको करना पड़ेगा व्हाट, एक सेकेंड, आपको ये करना पड़ेगा एक्सपोर्ट, ठीक है। एंड बाय द वे इसको भी आपको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। ये सारी चीज़ों को हमें एक्सपोर्ट करना पड़ता है। अब ये बायो प्रोवाइडर जो है ना, मैं चलता हूँ मेरे यहाँ पे ऐप वाले पे। फिलहाल ये जो भी लिखा हुआ है पेरेंट को मैं हटाता हूँ, फिलहाल के लिए मैं होम लिख के छोड़ रहा हूँ इसको, ठीक है। अब आपको ना अपने ऐप कंपोनेंट पे आना होगा, ठीक है, ऐप कंपोनेंट पे आना क्योंकि आपका मेन यही है ना। एंड ऐप कंपोनेंट का काम क्या है, ऐप कंपोनेंट का मेन काम ये होता है कि इसके अंदर आप जो भी कंपोनेंट पास करते हो वो आपको एक्चुअल में दिखता है। तो अभी हमने Context API यूज़ की है। Context API का काम क्या है, कोई भी कंपोनेंट अगर वो वैल्यू, वो डेटा गेट करना चाहता है, एक्सेस करना चाहता है, तो वो उसको बहुत ईजिली कर सकता है। तो उसके लिए हमें हमारे जितने भी कंपोनेंट्स है एप्लीकेशन के अंदर, उनको ये जो हमारा प्रोवाइडर कंपोनेंट है उसके अंदर उसको रैप करना पड़ता है। So we we have a bio provider, ठीक है, इस तरीके से। एंड या तो बस आपको रैप करना, करना कुछ नहीं है, बस आपको रैप करना है। या दिस इज इट. एंड ये आप ऐसे नहीं कर सकते इस तरीके से, ठीक है। अभी ये होम इसको दिख नहीं रहा है, बेसिकली मिल नहीं रहा है, बट अभी मैं मिला देता हूँ। एक्सपोर्ट कॉन्स्ट होम इस तरीके से and return H one hello context API, ठीक है, दिस इज इट। तो मैं इंडेक्स पे मुझे कोई फिलहाल इसका काम नहीं, बट हाँ ऐप पे अब मैं चलूँगा। होम पे कंट्रोल एंड स्पेस होम मैंने गेट की, दिस इज इट। इसको मुझे रन करना है, सो मैं सी डी वो कर लेता हूँ, बन एंड then डेप करके मैं इसको रन कर देता हूँ। सो 5173 पे ये रन कर रहा है, local host 5173। And by the way inspect पे मैं चलता हूँ तो uh, आप देख सकते हो कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमें कोई भी डेटा मिल नहीं रहा है। तो अब ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपको ये समझना कि आपको डेटा मिलेगा भी नहीं। क्यों? क्योंकि आपने क्या कर दिया, आपने अपना ये जो ऐप, जो मेन ऐप था है ना, अपना कंपोनेंट, आपने उसको बेसिकली बायो प्रोवाइडर के अंदर उसको रैप किया हुआ है। अब ये जो प्रोवाइडर कंपोनेंट है उसके अंदर ये एक कंपोनेंट हमने ऐड की हुई है, ठीक है, ध्यान से सुनना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये आपको समझना पड़ेगा कि जब आप इस तरीके से bio provider basically provider component create करते हो, देन आपको यहाँ पे एक कर्ली ब्रेसेस देना पड़ेगा। इट मीन्स आप डिस्ट्रक्चर कर रहे हो एंड ये बोल रहे हो कि मेरे बायो प्रोवाइडर जो बेसिकली ये जो बायो प्रोवाइडर के अंदर जितने भी मेरे कंपोनेंट्स है उसको मुझे गेट करना है, वो मुझे चाहिए, समझ रहे हो। तो यहाँ पे आइए, यहाँ पे आपको चिल्ड्रन लिखना पड़ेगा इस तरीके से, एंड ये जो चिल्ड्रन है कॉपी करके इनके अंदर कर्ली ब्रेसेस में आपको पास करना पड़ेगा, दिस इज इट। तो अब ये आपने चिल्ड्रन पास कर दिए इस तरीके से, ठीक है। चिल्ड्रन पास करने से हुआ ये कि आपका ये जो प्रोवाइडर कंपोनेंट है उसके अंदर अब जितने भी कंपोनेंट्स होंगे उन सबको मैंने यहाँ पे बता दिया। मैंने यहाँ पे लिखित बोलते हैं ना, लिखित साइन करके लाओ कि हाँ ये ये चिल्ड्रंस है उसके अंदर, मैंने यहाँ पे बता दी। अब बहुत ईजीली इसके अंदर हमारे बेसिकली इस प्रोवाइडर के अंदर जितने भी ये कंपोनेंट्स है बहुत ईजिली ये वाली जो वैल्यू है उसको गेट कर सकेंगे, ठीक है। अब मैं कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ एंड बूम गाइस सी मुझे मेरा डेटा आ गया। तो नो मैटर व्हाट ये जो एक पर्टिकुलर पार्ट है ये आपको कभी नहीं भूलना है। चिल्ड्रन आपको यहाँ पे लिखना ही पड़ेगा तभी वो आपको दिखेगा, क्योंकि अभी अब बेसिकली इस प्रोवाइडर कंपोनेंट के लिए सारे क्या हो गए, चिल्ड्रन है ना। अब ये तो चिल्ड्रन करोगे तो आपको ये मिल जाएगा बाय द वे, हाँ कोई वो नहीं है। मैं आपको दिखाई देता हूँ यहाँ पे एक बार, मैं यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग एंड मैं चिल्ड्रन कर देता हूँ, ठीक है। तो अब आपको भी पता चल जाएगा कि चिल्ड्रन में हम ये देखो चिल्ड्रन में आपको इतना सब कुछ मिल रहा होता है। इसको मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ वन मोर टाइम, सो ये सब कुछ आपको चिल्ड्रन के अंदर मिल रहा होता है। अभी आपको इतना ध्यान नहीं देना, बट या आई होप आपको आइडिया आ गया कि ये देखो ना यहाँ पे टाइप में आपको यहाँ पे एक चीज़ पता चल जा रहा है and that is name home, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती है। अभी तो ये हेलो Context API है, लेकिन अब मुझे ये जो मेरा होम कंपोनेंट है इसके अंदर मुझे ये डेटा चाहिए, ये वाला डेटा माई नेम, एंड उसको तो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे पास कर ही रखा है वैल्यू के अंदर, है ना। तो सिंपल मैं यहाँ पे आऊँगा यहाँ पे देखो कैसे डेटा अगर मुझे गेट करना हो तो उसके लिए हम क्या करते हैं, useContext Hook का यूज़ करते हैं। इसके अंदर आपको आपका जो मेन कॉन्टेक्स्ट है, कौन है आपका मेन कॉन्टेक्स्ट, बायो कॉन्टेक्स्ट है आपका मेन, वो आपको यहाँ पे पास करना पड़ेगा। कंट्रोल स्पेस एंटर कीजिए, use effect I mean use context, इसको भी गेट कर लीजिए। तो कुछ इस तरीके से हमने गेट कर ली। मैं अब ये जो पर्टिकुलर पार्ट है मैं डायरेक्टली अब इसको डिस्ट्रक्चर करने वाला हूँ, and that is our my name करके है ना। तो मैंने डायरेक्टली डिस्ट्रक्चर कर ली। अब ये जो माई नेम है इसको मैं कॉपी करूँगा, hello context API my name is इस तरीके से, एंड then ये मेरा पेस्ट, ठीक है। अब आप देखो मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ एंड ओ माय गॉड, आप देख सकते हो कि मुझे मेरा नाम नहीं आया यहाँ पे। उसके पीछे का क्या रीज़न है वो हम देख सकते हैं। Like const my name Vinod है, वैल्यू पे मैंने माई नेम कर, कर रखा है। यहाँ पे माई नेम मैंने गेट कर, एक सेकेंड, यहाँ पे डिस्ट्रक्चर करने की भी नीड नहीं है, मैं डायरेक्टली इस तरीके से भी लिख सकता हूँ क्योंकि फिलहाल एक ही डेटा था ना हम अपने पास तो। And boom guys see my name is Vinod मुझे आ गया। तो आ, आपने पावर देखा यहाँ पे क्या है। अब यहाँ पे रूल ये बोलता है कि जितने भी आपके डेटा है, जितने भी आपके स्टेट्स है, वो सब के सब अब आपको क्या करना होगा, सब के सब आपको ये जो प्रोवाइडर कंपोनेंट है यहाँ पे उसको डिफाइंड करना होगा। This is the beauty. Yes guys, इतना ही है यहाँ पे। अब जितने भी आपके डेटा है जो आपको डिफरेंट डिफरेंट जगह पे लगने वाले हैं, आपको कहाँ पे डिफाइन करना होगा, inside your provider component. And जब जब जो जो आप डिफाइन करोगे आपको बस इस तरीके से वैल्यू प्रॉप्स के अंदर उसको पास करना है। For example const my age will be equal to, अभी मैं थर्टी तो मैं इस तरीके से लिख देता हूँ, ठीक है। अब ये जो माई एज है comma my and then age. अब आप एक चीज़ नोटिस करो कि मैं अब इस तरीके से मैंने इसको पास कर दिया, चलो ये सिंपल इस तरीके से भी हो गया ये पास, ठीक है। इसको मैं अब हटा रहा हूँ। यहाँ पे अब मैं क्या कर सकता हूँ, मेरा ये जो होम है वहाँ पे अब मुझे दो डेटा है ना, अब मुझे कर्ली ब्रेसेस लगेगा and then we have a my and then age, तो एंड इस तरीके से I am, ये जो भी है एज ईयर्स ओल्ड, ठीक है, ऑल राइट। सो आपको माई एज लिखना पड़ेगा। या मैं अगर इसको रिफ्रेश करता हूँ अब, अब आप देख सकते हो यहाँ पे कि मुझे माई एज नहीं आ रहा है, ठीक है। तो एक सिंपल चीज़ मैं आपको बताता हूँ, जब भी आपका डेटा अगर एक या उससे ज़्यादा हो तो आप क्या करो, आप ऑब्जेक्ट के फॉर्म में उसको शेयर कर दो इस तरीके से। फर्स्ट कर्ली ब्रेस तो क्यों आपको जावास्क्रिप्ट की दुनिया में आप जा रहे हो, second curly brace it means अब आप ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हो। तो इन रियलिटी में my name is is equal to my name कुछ वो आप ऐसा होता है, ठीक है। रियलिटी ये हो रहा है कि की का नाम भी सेम है, वैल्यू का नाम भी सेम है, and if both the key and name are same तो हमें उसकी नीड नहीं पड़ती। एक्चुअल में ये हो रहा होता है वैल्यू में।
कंट्रोल एस सेव करता हूँ तो अब आपको डेटा आना ही आना है फिर तो, समझ रहे हो। तो गाइस ये था आपका context API. I hope video बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। एंड कल के वीडियो में हमने जो देखा था कि prop drilling का जो प्रॉब्लम है कि यार डेटा काउंटर के पास था, इसको भेजो उसको भेजो, तब जाके इसको मिल रहा है। अब, अब होता ये है हमारे केस में कि अब काउंटर ना साउंटर, अब हमारे पास एक एक्चुअल, आप कह सकते हो एक स्टोर है। अब हमारे पास एक, एक स्टोर है, समझ रहे हो। यहाँ पे आपके सारे डेटा आएंगे, फिर वहाँ से आपको चाहे तो काउंटर को भेजो, वहाँ से आपको लगे तो आप इसको भेजो, वहाँ से आपको लगे तो इसको भेजो, वहाँ से आपको लगे तो आप इसको भेजो, समझ रहे हो। अब डेटा आपका एक स्टोर, एक वेयर हाउस पे रहेगा, एक अलग जगह पे। तो ये है गाइस आपका Context API. यहाँ पे आपको कॉन्टेक्स्ट क्रिएट करना है, प्रोवाइडर क्रिएट करना है एंड देन कंज्यूमर, एंड आपका काम हो गया। तो अब इस, इस प्रॉब्लम से हम बच गए ना। आपका जो भी डेटा होगा वो कहाँ होगा, एक अलग जगह पे, वहाँ से डेटा जिसको भी चाहिए ले लो भाई, बस सिंपल। तो ये है ना गाइस कितना ज़्यादा औसम। मैं आप, आपको बताता हूँ। जैसे मैंने कहा कि अब अपना एक अलग सा वेयर हाउस तो बन के रेडी है, अपना स्टोर बन के रेडी है। तो अब आपकी मर्जी Context API क्या कहीं पे भी आप कितने भी कम कितने भी फाइल्स क्रिएट कर लो। लेट्स से about dot J S X, ठीक है, सेम इसी को ही कॉपी कर रहा हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ एंड होम के बदले I will go with about, सिर्फ इतना ही। Hello context API, my name is ये ये एंड uh, चलो चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Context API मैं यहाँ पे बस अबाउट कर देता हूँ ताकि आपको ये लगे कि ये अबाउट पेज का डेटा है। अब ये जो अबाउट है इसको मैं यहाँ चलता हूँ मेरे सॉरी ऐप कंपोनेंट पे, होम के नीचे में चलता हूँ and do we have a about, या perfect, we have a about and या परफेक्ट, ठीक है, इतना मेरा काम हो गया। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड बूम गाइस, सी देख लीजिए ये जो डेटा था दैट इज जो विनोद एंड देन ये जो आपका एज है थर्टी। आप देख रहे हो कि लाइक लेना देना नहीं है ये कौन से कंपोनेंट थे, कहाँ के कंपोनेंट थे, बट मैं ये जो डेटा है उसको गेट कर पा रहा हूँ। तो कितना इजी हो गया अब हमारे लिए कि लाइक कोई भी कंपोनेंट वो डेटा को कभी भी कहीं से भी एक्सेस कर सकता है। This is the beauty of your context API. किसी को लेना देना नहीं है कि किसके नीचे कौन है, पेरेंट कौन है, चाइल्ड कौन है, मतलब नहीं है भाई। पेरेंट ने डेटा लिया तो किसी को पता नहीं चलेगा, ग्रैंड ग्रैंड चाइल्ड ने भी डेटा लिया तो ऊपर किसी को पता नहीं चलने वाला। स्टोर से डेटा लेना है, निकलना है, बात खत्म। सो गाइस वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना, कुछ भी डाउट हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। एंड गाइस अगर आपके पास सिर्फ एक सेकंड भी हो तो सब्सक्राइब बटन पे हिट कर दीजिए ना, मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है गाइस। अगर आपसे वीडियो देख के चले जाओगे तो फिर मुझे भी लगेगा यार, समझ रहे हो। तो एक सब्सक्राइब पे क्लिक कर दीजिए, लाइक पे क्लिक कर दीजिए। मिलता हूँ मैं आपको कल की वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.